नमस्कार स्वाकेत आप सभी का आएंपी अफ तक आप देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूं पुनीत चलिए सबसे पहले बात कर रहे हैं जेपी नड़ा की मिशन 2023 पर जेपी नड़ा आ गए और लग गए उन्होंने शुरुआत कर दी हैं मिशन 2023 की मिशन 2023 क्या मध्यप्रद को फदा करना और बाकी राजियों को फदा करना जहां पर चुनाम होने वाले बीजेपी के राष्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नड़ा आज दरसल खरगून के दौरे पर है और उन्होंने यहां पर रोड शो किया और जन्सभा में कमलात पर जमकर हमला भी बोला उन्होंने ब जनता का अपराधी उन्हें बताया तो वहीं सीम शिवरा सिंग चौहान ने बड़ा एलान किया और खरगून को मेडिकल कॉलेज की स्वगात देने की बात इसके साथ ही नौगरह कोरीडॉर के लिए कीज करोड की रकम स्वीक्रत करने की घोशना भी मुख्यमंत्री की द्व मजूद थे और एक जुन सहलाव यहां पर देखने को मिला और खरगोन की जो परंपरा निमार की जो परंपरा है उसी परंपरा के अनुसार यहां पर स्वागत किया गया वीजेपी की राश्मी अध्याप शोग जेपी नड़ा और उनका स्वागत अभी नंदन कुछ इस अ कादिवासी इन सब की चिंटा करने का काम अगर किसी ने किया है तो तो केंडर की सरकार नरेंडर अंतर ये पड़ा है कि इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड अल्तरास्ट्वियस अंक्था है वो कहती है कि मोदी जी के राज में मद्यप्रदेश में भी शिवराज जी के राज में गरीबी 22 प्रतिशत से घट करके 10 प्रतिशत से कन हो गई है यह एक लाक अठाइस अदार मकान कमल लाक ने वापस किया था बोलो कमल लाक अपरादी है कि नहीं है अपरादी है कि नहीं आपका हिस्सा इसने मारा की नहीं मारा आपका हिस्सा मारा की नहीं मारा अर्वों के साथ तर्ण्या लिया था बता तुमारा मेडिकर वाले जीना था कि नीचीना था तो जीना था वो ज इधर खरगोन में ही बीजेपी ने कॉंग्रेस को एक बड़ा जभटका भी दे दिया महेशवर से कॉंग्रेस विधायक विजे लक्षमी साधो की छोटी बेहन प्रमीला ने बीजेपी का दामन थाम लिया प्रमीला साधो को जेपी नड़ा ने बीजेपी की सदिसिता देलाई प्रमिला का कहना था कि अगर पार्टी टिकट देगी तो वो महिश्वर से चुनाओ भी लड़ लेंगी प्रमिला साधों ने कॉंग्रेस पर पिता का सम्मान नहीं करने के भिया रोग रहा सितराम साधों को क्या सम्मान दिया कॉंग्रेस में यहां तक कि उनकी कभी सद्धान जली सभा तक नहीं रखी सितराम साधों को निमार का गांधी बोला जाता है मडलेशों में कही है कि स्टेच्यू है उनका जवाब देमर को कंग्रेसी तो वक्त आने पर वो बता देंगी कि क्यों बीजेपी जाइन कर ली क्यों छोड़ दिया वरते आगे पीम नरेंद्र मोदी कल मध्यप्रदेश के शहदोल आने वाले हैं प्रधान मंत्री मोदी यहां पर सिकल सल एनीमिया भ्यान को लेकर शुबारम करने वाले हैं एक करिया गाउं में आदिवासियों के अलग अलग समुहों से सीधा संबात करने वाले हैं इस कारिक्रम में मुक्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान के लावा बीजीपी के आला नेता भी मौजूद रहेंगे और इसके लिए सारी तैयारियां पूरी कर लिए शेडोल से सिकल से लभ्यान की शिर्वात हो रहे हैं पिम नरेंद्र मोदी इस लभ्यान की शिर्वात करेंगे पिम के शेडोल दौरी की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है पिम मोदी रानी दुर्गावती का नमन करेंगे साथी गौरव यातर के समपन कारक्रम में भी शामिल होंगे इस कारक्रम के बाद पिम का लालपूर और पकरिया में कारक्रम है पिम के कारक्रम के लिए वाटर प्रूफ पंडाल और डोम बनाये किया है वह एग शे किलोमेटर लंबी कॉरिडोर पर चप्पे चप्पे पर पुलिस बल को तैनात किया है यह बहुत ही हर्ष और गौरव का विशे है कि शेडोल में भारत के यशश्वी आदनिय प्रधान मंतिरी पधार रहे हैं एक तरे को एक जुलाई को सुरक्षा के जहांता सवाल है कोई परिंदा पर भी नहीं मार सकता कोई चूक का सवाल नहीं उड़ता क्योंकि सभी अपनी जवाबदरी समझ रहे हैं यहां पर लगबग 4,000 का बहल बाहर से आया है मानी डीज साब के निरदेश अनुसार और लगबग 15-16 IPS अधिकारी हैं और भी उनके अधिनस करिमचारी यहां पर आय हुए हैं सबको मालूम है कि यह VVAB जूटी उनके जिन्दगी का एक तारीख है उनके जिन्दगी के लिए बहुत ही महत्वपून डूटी है प्यादियों से सीधा समवाद करेंगे पेसा समितियों से प्याएम चर्चा करेंगे खास बात यह है कि यह पूरी चर्चा खाट पर भुगी मानिये प्रधान मंत्री जी एक तारीख को आ रहे हैं तो केवल तिथी परिवर्तन हुआ है और कारकरम वही रहेंगे और जो यहां क्या जो जन समुदा है उसमें भी बहुत उत्सा है मद्यप्रदेश देश का दिल है तो दिल के जो जितना करीब रहे उतना अच्छा है और मानिये प्रधान मंत्री जी यहां पर जनजाती समाज की लोगों से संबाद करेंगे जो मुखिया है उनके हेड मैन है इसके अलावा जो लगपती बहनाएं हैं जोनोंने सौसाइता समुदा से जोड़ कर और अपने पाऊं पर खड़े होने में सफलता पाई है तो उनसे संबाद करेंगे फिर शैडल संभाग के गाउं गाउं में जो बच्चेों ने फुटवाल के प्रती जो अनूठा जुनून दिखाया है तो उस फुटवाल करांती के बारे में मानी प्रदान मंत्री जी हमारे जनजाती बच्चों से चर्चा करेंगे और उसमें सभी समाज के बच्चे हैं व कर जब आगमन होगा तो सबसे पहले वह यहां पर जैसा कि आप देख रहे हैं खटिया चौपाल लगेगी यहां पर चार गुपों के साथ समवाद करेंगे रधान मंत्री जी मानिनी सीम साम मानिनी राज जिपाल जी वह लोग यहां पर जो आप जगा देख पा रहे हैं इस स्पॉर्ट पे बिल्कुल पारंपरेक जन जाती तरीके से जैसे भोजन किया जाता है उस तरीके से उनको हमने भोजन कराने की वैस्ता की है उसका मैन्यू भी जू है बिल्कुल पारंपरेक रखा गया है जैसे की आपने भी बताया कोदो भात होगा कोटी खीर होगी मक्य की रोटी है, लाल भाजी है, चौराई भाजी है और महुए का लड़ू है तो जो बिल्कुल पारंपरे जन जाती है भोज होता है हम लोग परधान मंतिजी को बिल्कुल हाथ से बनाया हुआ पारंपरे एक भोज चुदेशी तरीकर नहीं तब वो कराएंगा पियमोदी के सुरक्षा में 17 एपियस के लावा 4000 जवानों को तहनात किया गया है इसके लावा पियम का काफिला जहां से गुजरेगा वहां से गुजरने की किसी को अजासत नहीं होगी पियम पहले 27 उनको शेडूल आने वाले थे लेकिन उनका ये दौरा बारिश के विज़े मौझूद हैं सीधे उनी के पास चलते हैं अनुराग ये वाकई में बहुत बड़ा और बहुत महत्वपून प्रधान मंतरी का दौरा था जो कि पहले इस्थागित हुआ और उसके बाद फिर से अब कल प्रधान मंतरी आने वाले हैं क्या क्या महत्वपून कारिक्रम है खा और इसी को लेकर प्रधान मंति नरिद मोधी जब शेडोल पहुचेंगे तो सिकल सेल एनिमिया से जो पीडित लोग हैं उनके इलाज के लिए उनकी जाच के लिए जो पोर्टल है उसको लांच करने का काम यहां पर करेंगे और इसी के साथ आयुशमान कार्ड का जो पीवी प्रदेश ही नहीं बलके मद्य प्रदेश के लावा दूसरे राजों में भी जो आधिवासी हैं जिन में सिकल सेल अनिमिया की शकायत निकल कर आती है उनकी जाच और इलाज की व्यवस्था जो है कैसे बहतर हो इसको लेकर प्रदान मंति नरिद मोधी शेडोल से संदेश द आधिवासियों से संबाद भी करने वाले हैं पकर्या गाव जाने वाले हैं रुकने वाले हैं भोजन की विवस्था भी उनकी वहां पर की गई है लेकिन इस दौरे का एक पहलू तो यह है दूसरा पहलू मध्य प्रदेश में चुनाव आया और प्रधान मंत्री खोद आ र पहसा करते हैं और कहा यह भी जाता है कि आधिवासियों के पास प्रदेश की सत्ता की चाबी है तो ऐसे में विदान सबा चुनाव से पहले प्रधान मंत्री का यह दोरा राजनितिक लेहाद से भी बहत महत्पूर हैं क्योंकि ना सिर्फ प्रधान मंत्री नरेंद मोधी आधिवासि हितेशी योजना है पैसा एक्ट का किरयार में किस तरीके से हो रहा है इसको लेकर भी पीए मोधी शेडोल में पैसा एक की जो समीतिया बनीए उसके सदस्यों के साथ चर्चा करेंगे तो कई लिहाद में यह पूरा का पूरा दोरा बेहद मैदपूर माला जा सक जब आधिवासियों से सीधे रूबरू होंगे तो जो सरकार की योजना है और पी ए मोधी के जो मन की बात है वो आधिवासियों के साथ करने का काम करेंगे तो बड़ा मेसेज पहुंचाने की कोशिश है और चटीस गड़ भी तो लगा हुआ है और बड़ी संख्या आधिवासियों का बड़ा प्रदेश ही इसे माना जाता है संस्कृति आधिवासियों की बहुत यहां पर पहचान में बहुत शुक्री आपका इस जानकारी के लिए पढ़ते आगे फोन पे पोस्टर मामले में नरुतमिश्रा ने कॉंग्रस पर निशाना साथ है कॉंग्रस का ट्वीट है जो फोन पे की ट्वीट को लेकर किया गया है कॉंग्रस ने कंपनी से सवाल किया है साथी साथ गानूनी कारवाई की बीच चेतावनी दिये द्रसल फोन पे ने एंपी में सरकार के खिलाफ लगी पोस्टर पर आपती जाहर की थी कॉंग्रस की चेतावनी पर प्रेमतिर नरतमिश्रा ने निशाना साथा, कहा कि ये तो चोरी के साथ सीना जोरी हो गई। ये वास्तव में इस तरह की कृत्त के लिए नहीं है जिस पर माफी माँगना चाहिए उस पर धमकार हो MP में विधांस पर चुनाव से पहले करनाटक चुनाव की तरस पर पोस्टर लगाए गए एक पोस्टर में जहां कमलाथ को वॉंटेड बताया गया तो दूसरे पोस्टर में सरकार के घूटालो का जिक्रिथा मज़े की बात यह है कि बीज़पी और कॉंग्रिस दोनों ही पोस्टर लगाने की बात से पलना चाड़ रहे है हाँ इस मसले पर जुबानी तीर खूब चल रहे है इधर धर्मांतरन को लेकर बागेश्वर धाम के प्रमुख धिरेंद्र शास्त्री ने बड़ा बयान दिया है बड़ते धर्मांतरन को लेकर कहा है कि सनातन से आदिवासियों को दूर करने की साज़िश की जा रही है दिरेंद्र शास्त्री ने महीने में तीन दिन आदिवासी इलाकों में राम कथा करने की घुशना की और कहा है कि कथा की व्यवस्ता बागेश्वर धाम की तरफ से ही की जाएगी चालीस गाउं जंगल में आदवासियों के हैं जहां पर लगबग 25,000 आदवासि रहते हैं वहां एक गाउं है जिसका नाम है पटेरी पटेरी गाउं में तीन दन की कथा होगी और हमें ख़बर मिली है पूरे उपर तक तहल का मचा सायद सायद पक्का नहीं कोई बहुत पुलिस ने आरोपी का घर भी जमी दोस कर दिया है और पुलिस ने इस तरीके से उसका इस च्छल में जुलूश भी निकाला है और साथ ही घर में बच्ची अकेली थी जब ये पूरी वारदात अंजाम दी गए ये भी पता चला है फिलाल पुलिस ने आरोपी का घर भी जमी दोस कर दिया है मूरवा थाना शेत्र इलाके की ये घटना बताई चाए राज दिवेवेदी हमारे समधाता हमारे साथ जुड़ेवें फोन लाइन पर उनसे जानकारी लेते हैं कैसे ये वारदात हुई मासुम बच्ची के स्थिति क्या है और आरोपी तो गिरफतार हुई चुका है राज क्या जानकारी असल में ये पूरी वारदात आप सुबा की ही है सुबा तकरीवन नौ दस बजे के आजपास में बच्ची घर पे अकेली थी और ये जो आरोपी है आरोपी सिबू पनी का जिसका नाम बताया जा रहा है ये उसी बच्ची के घर पे बैठके टीवी देख रहा था और उसकी म गटना को अंजान दिया और जब उसकी माँ वापस चुकी पास में ही कुछ समान खरीजने बजार में गई थी तो वह लॉट कि आई तो बच्ची को रूता बेलगता देख करके और काफी इस ती उसी गंभीर देख करके उसने जब बच्ची से पूछा तो उसने नाम बताय जो मौरवा का स्वास्ते केंडर है वहां पहुँचे इसके अलाबा बच्ची का पिता है वो पिता पुलिस को फोन पर इसको असी सूच ना दी पुलिस ने भी काफी तदपर्था दिखाई इसमें तुरंट एक्शन लिया आरूपी की तलास रूपी और थोड़ी ही दूर क के पास में ही आरूपी को गिरफ्तार कर लिया है इसके अलाबा एक और बड़ी कारवाही पुलिस ने तदपर्था से की है कि जो आरूपी का घर है उस आरूपी के घर को भी पुलिस ने तदपर्था से गिरा दिया है जी बहुत शुक्रिया आपका इस ज़ाद कारी के में 21 देश शामिल हो रहे हैं समिलन में 40 से ज्यादा प्रतिनिधी इसमें हिस्सा ले रहे हैं भारत के 250 से ज्यादा प्रतिनिधी भी इस समिट में शामिल होने वाले हैं समिलन में 20 सेवा योगियों का सम्मानित किया जाएगा समाबन सत्र में मक्य मंत्री शिवरा सिंग चोहान शामिल होगी भोपाल और इंदोर से आग से बरबादी की तस्वीर भी सामने आई भोपाल में कपड़े की दुकान में भीशन आग लग गई शापुरा के स्टरलिंग फेज वन की ये घटना बताई जा रही है दमकल और एस्थानिये लोगों ने मिलकर आग को काबू में कर लिया तो हिंदोर में एक स्कूल वैन में आख लेक गई घटना में बाल बाल स्कूली बच्चे बच बच गए बीस एफ के जवानों ने आख पर काबू पाया बौरा समाच को लोनी से बच्चों को लेकर वेन स्कूल के लिए निकली थी तब ही ये दुर घटना पीशना और अगले खबर भौपाल से जहांपर क्रिशी विभाग के इंजिनियर जिन्दा जल किया घर में आग लगी थी और बेटा पत्नी घर के अंदर फस गए थे जिन को बचाने के लिए इंजिनियर घर में दाखिल हुआ और आग बुझने के बाद सीड़ियों पर इंजिनियर का शफ मुझे इंजिनियर के बेटे और पत्नी को बचाने और आईए अब देखते हैं 25 सेकंड में खबरे